Hello friends, welcome to my channel taste in kitchen 24। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Mushroom Dum Biryani की रेसिपी। तो ये हम बिरयानी बनाएंगे बिल्कुल साधारण तरीके से, जो घर में मसाले हैं उन्हीं से बनाएंगे और बहुत ही स्वादिष्ट एकदम लाजवाब मशरूम बिरयानी बनकर तैयार होगी। तो नॉनवेज जो बिरयानी होती है ना, उसको टक्कर देगी ये वाली बिरयानी। कभी कोई गेस्ट आए तो आप बनाएं, या फिर लंच बॉक्स या फिर लंच में या फिर डिनर में कभी भी आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक पैकेट मशरूम का ले लिया है। तो ये मशरूम के ये जो वुडी पार्ट होता है इसको हम हटा देंगे, नीचे जो होता है, और ये ऊपर से मैंने थोड़ा सा हटा दिया है इसका स्किन, क्योंकि ये थोड़ा कलर चेंज हो गया था इसका, तो हम इसे हटा देंगे। तो इसी तरह से सारा ये मैंने छील लिया है और आसानी से ये स्किन हट जाती है इसका। आराम से ये पतला पतला इसकी जो परत होती है ऊपर से इजीली रिमूव हो जाएगी। तो सब हमने हटा लिए हैं और आपकी मर्ज़ी है, अगर बड़े मशरूम हैं तो उसे आप थोड़ा छोटा छोटा काट लें और छोटे मशरूम हैं तो उसे आप पूरा रहने दें। तो मैंने इनको बड़े मशरूम थे उन्हें काट लिया है और पानी को गर्म करके गर्म पानी में इसको धोया जाता है। तो मैंने गर्म पानी में इसको डालकर रख दिया है करीब पाँच मिनट के लिए। तब तक हम इसके लिए प्याज वगैरह तैयार कर लेते हैं बिरयानी के लिए। तो बहुत ही सिंपल मसालों से हम बनाएंगे। एक बड़ा प्याज हमने बारीक बारीक काट लिया है। दो टमाटर ले लेंगे, दो या फिर मीडियम साइज़ के हों तो दो टमाटर लें, बड़ा साइज़ का हो तो एक टमाटर लें। हरी मिर्ची काट ली है, तो थोड़ा मैंने तीखी डाली है, थोड़ा जो नॉर्मल होती है हरी मिर्च वो वाली डाल ली है। आप चाहें तो सिर्फ तीखी पाँच छः हरी मिर्च काट लें। और ये मशरूम हमने गर्म पानी में डाल कर रखा है। तो एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर लिया हमने कढ़ाई में। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हम प्याज डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो प्याज को हमको गोल्डन ब्राउन कलर का करना है, जिस तरह से बिरयानी के लिए किया जाता है। प्याज फ्राई करते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखें। जब थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाए ना प्याज का, तो हम इसमें गरम मसाले डाल देंगे। एक सफ़ेद इलायची, दालचीनी, एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी काली मिर्च और एक दो लौंग डाल दें और इसे हम भून लेंगे थोड़ा। तो ये जीरा डालने के बाद भी थोड़ा फ्राई करेंगे। प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए, जलाना नहीं है, नहीं तो इसका बिरयानी का टेस्ट है ना, फिर वो जलने वाली स्मेल आएगी उसमें। तो जब थोड़ा प्याज ब्राउन हो गई थी तो मैंने इसमें मशरूम ऐड कर दिया है। मशरूम को एक दो मिनट हम फ्राई करेंगे। अब इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, तो इससे हम मसाला तैयार करेंगे इसके लिए। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, तो ये थोड़ा तीखा है, अगर कश्मीरी लाल मिर्च हो तो आप ज़्यादा डालें। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है। तो बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं। अब इस मसाले को डालकर हम मशरूम के साथ में फ्राई कर लेंगे और थोड़ा भूनेंगे। जो हमने टमाटर काटा था अब वो टमाटर ऐड कर देंगे। तो हम इसमें दही भी डालेंगे, इसलिए टमाटर की क्वांटिटी आप थोड़ा कम रखें। अगर आप दही नहीं डालने वाले हैं तो टमाटर आप ज़्यादा डालें।
अब मैंने जो हरी मिर्ची काटी थी ना, वो भी ऐड कर देंगे और इसे हम मसाले को भुनने देंगे नमक डालकर। तो मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिया है तो करीब एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और मसाले को हम लो फ्लेम पर भुनने देंगे। और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें जब मसाला अच्छे से भुन जाए। गैस का फ्लेम लो करके तभी आप इसमें दही ऐड करें। हाई फ्लेम पर दही ऐड ना करें, नहीं तो दही फटा फटा हो जाता है। जो मसाला होता है ना, वो फटा हुआ दिखेगा आपको। तो जब भी आप सब्ज़ी में या बिरयानी में दही डालें, गैस का फ्लेम लो रखें। तो अब मसाला अच्छे से भुन गया है, थोड़ा कवर करके हमने भून लिया था। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है अब। अब हम बिरयानी की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने राइस पहले ही भिगो दिया था, तो मैंने एक गिलास बिरयानी राइस लिया है। इसको धोकर करीब आधा घंटे के लिए मैंने भिगो दिया है। आधा घंटा हो गया था तो अब इसे हम बॉईल कर लेंगे। दम बिरयानी के लिए राइस अलग से बॉईल होता है, तो मैंने तीन ग्लास बॉईल पानी डाला है। तो एक गिलास चावल था तो तीन से साढ़े तीन गिलास तक आप पानी डाल दें। डेढ़ चम्मच मैंने नमक डाल दिया है। थोड़े से हम इसमें मसाले डालेंगे, खड़ा मसाला। तो मैंने थोड़ा सा इसमें काली मिर्च डाल दी है, दो हरी मिर्ची डाल दी है। आप अगर लौंग हो तो ज़रूर डालें, लौंग भी अगर आपको टेस्ट पसंद है उसका। तो मैंने लौंग नहीं डाला है क्योंकि मैंने मसाले में डाल दिया था। हरी मिर्ची और थोड़ा सा धनिया काट कर डाल दिया है। पुदीना हो तो आप वो भी ज़रूर डालें पुदीना इसमें। पानी में जब उबाल आ गया है तो मैंने इसमें जो भीगा हुआ राइस था वो डाल दिया है। राइस का पूरा पानी हमने हटा दिया है क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें ज़्यादा पानी लिया है। तो सिर्फ चावल डालेंगे और इसको हम बॉईल होने देंगे मीडियम फ्लेम पर। तो इसे हम चेक कर लेंगे। तो ये अभी थोड़ा खड़ा लग रहा है, तो इसको करीब हम 90 परसेंट तक कुक करेंगे। तो ज़्यादातर क्या होता है, हम 70 टू 80 परसेंट तक कुक करते हैं और जब दम पे रखते हैं ना बिरयानी को तो वो थोड़ा खड़ा रह जाता है चावल। तो इसको आप 90 परसेंट कुक करें। तो जब आप उंगली से प्रेस करें तो ये इजीली प्रेस हो जाए, दब जाए, चावल टूट जाए। फिर उसके बाद मैंने इसका पानी पूरा निकाल दिया है, निचोड़ दिया है पानी। आप चाहें तो ये काली मिर्च वगैरह भी निकाल सकते हैं, वरना आप इसमें ही रहने दें चावल में। तो जो हमने मशरूम का मसाला तैयार किया था वो काफ़ी थिक है, तो इसमें मैंने दो चम्मच या तीन चम्मच पानी डाला है, दो से तीन चम्मच, क्योंकि हम जब चावल डालेंगे ना तो वो स्टीम में कुक करना है हमको, थोड़ा मसाला चिपकना नहीं चाहिए। फिर गैस का फ्लेम लो रखा है। अभी हम चावल इसमें डाल देंगे। जो टेन परसेंट कच्चा है ना चावल, वो इस टाइम पे अच्छे से पक जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा प्याज को अलग से ब्राउन कर लिया था। ऑरेंज फूड कलर था मेरे पास, तो उसको मैंने पानी में मिक्स करके थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है और ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे। पुदीना हो तो आप वो भी ज़रूर डालें और बहुत ही स्वादिष्ट बिरयानी लगती है। अब इसे हम दम पे पकने देंगे। तो करीब 10 मिनट के लिए मैंने लो फ्लेम पर इसको दम पे रखा है और इसके बाद हम इसे मिक्स कर देंगे। चावल भी बहुत अच्छे से पक गए हैं, एकदम खिला खिला चावल है और मसाले तो इसके बहुत ही लाजवाब है।
तो जब आप इसे मिक्स करें तो हल्के हाथ से मिक्स करें, बहुत ज़्यादा इसको चलाएंगे ना तो चावल टूट जाएंगे। तो ये एकदम दम बिरयानी आपकी मसाला वाली तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, आप बनाकर देखिएगा। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और इसे अब हम सर्व कर लेंगे। तो बहुत ही स्वादिष्ट बिरयानी बनकर तैयार हुई है, एकदम चटपटी। आप बनाकर देखिएगा, बहुत ही मज़े की लगती है, मतलब बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाली है। कोई फेस्टिवल हो, नॉनवेज अगर आप नहीं खाते हैं तो आप मशरूम की बिरयानी बनाएं, नॉनवेज से भी बेहतर लगेगी आपको, ये बहुत बढ़िया लगती है। तो गेस्ट आने वाले हों उनको आप सर्व कर सकते हैं। ये बनाने में भी कम टाइम लगता है और खाने में भी बहुत ही बढ़िया। तो आप देख सकते हैं एकदम मसाले पूरे राइस से चिपके हुए हैं और जो घर में अवेलेबल होते हैं ना मसाले, बहुत कम मसाले, गरम मसाले भी हमने बहुत कम डाले हैं और जो नॉर्मल जो मिर्ची मसाला होता है वही डालकर बहुत ही लाजवाब बिरयानी तैयार की है। ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।